लटक होगी, आपको इस तरीके से बढ़ाना है। जैसे हमने यहाँ पर लिया पौने दो इंच। अब ये मैंने वो लिया है जो मैं क्या नाम है नॉर्मली पैंटों में लेता हूँ, मगर मुझे यहाँ पर पौने दो इंच से लेना है दो इंच, ठीक है। हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल naina boutique में। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं, जिन लोगों की हिप 40 से ऊपर होती है, 44, 45, 50, उन लोगों की लटक किस तरीके से बढ़ाते हैं। यानी कि जब हम लटक बढ़ाते हैं ना, जितनी भी आदमी की हिप हो तो उससे हमें क्या करता है, 10 इंच से ज़्यादा कभी भी लटक नहीं बढ़ाते। यानी कि 40 इंच का फोर भाग करके आप एक चौथाई पे तो लटक बढ़ा सकते हैं, आधा इंच कम करके, और उससे ऊपर जो हिप होती है 45-50, उनकी हम लटक किस तरीके से बढ़ाएं, आज की वीडियो में मैं ये आपको जानकारी देने वाला हूं। और साथ ही साथ दोस्तों, अगर आपको पैंट के पैटर्न खरीदना है या ब्लाउज के पैटर्न खरीदना है तो आप हमारे दिए हुए व्हाट्सएप नंबर पे इंक्वायरी करके अपने ऑर्डर को बुक कर सकते हैं। दोस्तों ये जो कटिंग है ना, इतनी आसान आपको बना देगी, जो हम पैटर्न आपको सेल कर रहे हैं, कि आपसे अगर मान लो पैंट सिलना आती है और आपसे Pant Cutting करना नहीं आती, तो मान लो किसी की कमर है 30 इंच, आप एक पैटर्न लो 30 इंच कमर का और उस पर बिछाओ कपड़े पे और कटिंग करके और बंदे को पहना दो, लंबाई आप उसकी लेंगे, ठीक है। तो आप इससे क्या कर सकते हैं, आप कारीगरी के संग संग ना आप थोड़ा बहुत पैसा भी कमा सकते हैं। तो चलिए कटिंग शुरू करते हैं। दोस्तों आज की इस वीडियो में यहाँ पर हम आपको बताने वाले हैं फिटिंग वाली पैंट की कटिंग। और यहाँ पर अगर आपकी हिप साढ़े चवालीस या पैंतालीस इंच हो तो उसकी लटक किस तरीके से हमें बढ़ानी चाहिए, ये आज की इस वीडियो में आपको जानकारी देने वाला हूँ। वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है, इस वीडियो को पूरा देखें और अच्छी लगे तो लाइक और शेयर ज़रूर करें, ठीक है। और चैनल पे अगर पहली बार आए तो उसे सब्सक्राइब करके ज़रूर जाइएगा। तो दोस्तों हमने यहाँ पर कपड़ा लिया है एक बीस। हमने जो कपड़ा बिछाया ये है लंबाई में और ये है अरज में, ठीक है। ये है उल्टा और जो अंदर की साइड है वो कपड़े की सीधी साइड है, ठीक है। अब जो भी कपड़ा छोटा बड़ा होता है उसको हमें सीधा करने के लिए और एक गुनिया फंटी लगानी पड़ती है, ये वाली, ठीक है। तो उसे कैसे लगाएंगे, इस तरीके से। पहले कपड़े को अच्छे तरीके से बिछा लें बढ़िया करके, और बिछाने के बाद में यहाँ पर इस तरीके से एक निशान लगा लें, ये वाला, ठीक है। और एक निशान लगाएं इस साइड में। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर हम लेंगे सबसे पहले लंबाई, और मैं आपको बीच में ये बताऊंगा कि इसकी हम लटक कैसे बढ़ाएं, क्योंकि इसकी जो हिप है वह है साढ़े चवालीस इंच। सबसे पहले मैं बताता हूं आपको इस पैंट का नाप। इसकी जो लंबाई है वो है उनतालीस इंच, कमर है अड़तीस इंच, हिप है साढ़े चवालीस इंच, थाई है साढ़े छब्बीस इंच और बॉटम है पंद्रह इंच, ठीक है। नाप आपने सुन लिया ही होगा। अब इस तरीके से हम सबसे पहले एक इंच निकालेंगे ऊपर। ये इसलिए निकालते हैं कि हमारा यहाँ पर बेल्ट लगता है। अब लंबाई है थर्टी नाइन यानी उनतालीस इंच, तो यहाँ पर लगाएंगे एक निशान और ढाई इंच लेंगे बॉटम में फोल्ड होने के लिए। अब बात आती है लटक की, ठीक है। लटक इसकी हम कैसे बढ़ाएं, क्योंकि हम 10 इंच से ज़्यादा किसी पैंट की लटक नहीं ले सकते, ठीक है। और दस, चालीस इंच तक लटक वालों के लिए हम क्या करते हैं, हिप का फोर भाग करके जिन लोगों की हिप 40 इंच होती है उनका हम ये करते हैं कि हिप का फोर भाग करा और 10 इंच आई उसका एक फोर भाग चौथाई, ठीक है, उसमें से हमने आधा इंच कम करके साढ़े नौ पे हम लगा देते हैं। अब यहाँ पर जो इसकी हिप है वो है साढ़े चवालीस इंच, इसमें हम लटक कैसे बढ़ाएंगे तो चलिए देखते हैं। सबसे पहले यहाँ पर इस तरीके से हमें जो लटक का निशान लगाना है वो लगाना है 10 इंच का, ठीक है, ये लगा दिया। अभी लटक मैंने यहाँ पर 10 इंच रखी है, मगर आगे जाके मैं लटक इसकी और बढ़ाऊंगा। कैसे बढ़ाऊंगा, किस तरीके से बढ़ाऊंगा, ये आप ध्यान से वीडियो को देखते रहें। तो हम यहाँ 10 इंच पे एक निशान लगा देते हैं और एक निशान लगाएंगे यहाँ पर, ठीक है, यानी कि आगे बढ़ाएंगे थोड़ा सारा। फिर लगाएंगे लंबाई का निशान, दूसरा बॉटम में जो फोल्ड होता है कपड़ा, ठीक है, उसके लिए। अब बात करते हैं यहाँ पर हम कमर की। कमर है इसकी अड़तीस इंच, थर्टी एट, ये हो गई अड़तीस इंच, ठीक है, इसकी कमर। अब हम सबसे पहले लगाएंगे इस वाली स्केल से एक निशान, यानी कि इस निशान से जो हमने सीधा करने के लिए कपड़ा लगाया था उससे करीब 4 इंच ऊपर हमारी स्केल निकलनी चाहिए और इस जगह से मिलानी चाहिए, ठीक है। और यहाँ पर जो भी इसका शेप आएगा वो आ जाएगा, ठीक है। यहाँ से जो पॉकेट की लेंथ लेंगे वो लेंगे हम सवा सात इंच की। पॉकेट का फैलाव लेंगे ढाई इंच का। बड़ी पैंट में आपको ढाई इंच का फैलाव लेना है और जो छोटी पैंट हो मीडियम उनका आप यहाँ पर सवा दो या दो इंच का भी ले सकते हैं। ये लगा दिया निशान। निशान लगाने के बाद में यहाँ लेंगे सिलाई मार्जिन आधा इंच का। आधा इंच मैंने लिया है, जो भी आप मार्जिन लेते हो उसके हिसाब से लगा दें। अड़तीस इंच कमर है, अड़तीस इंच का फोर भाग एक चौथाई हो गया साढ़े नौ इंच। तो साढ़े नौ इंच पे यहाँ पर हम एक निशान लगाएंगे। दूसरा लेंगे जो हमारी फलाई अटैच होगी उसमें मार्जिन जाएगा उसके लिए आधा इंच। अब बात करते हैं इसकी हम थाई की। थाई है इसकी साढ़े छब्बीस इंच, ठीक है, साढ़े छब्बीस इंच का हमें करना है हाफ। तो यहाँ पर हो गया तेरह दूनी छब्बीस, साढ़े छब्बीस, यानी कि सवा तेरह इंच यहाँ पर हमारे इस वाले निशान से आएगा जो हमारा चौक का निशान है। तो हम यहाँ पर एक निशान लगाएंगे। फलाई की गोलाई के लिए लेंगे पौने दो इंच और इसी स्केल से बिल्कुल सीधा सीधा कर देंगे, ठीक है। यहाँ दे देंगे गोलाई। गोलाई देने के बाद में दोस्तों जहाँ से हमें अपनी फलाई अटैच करना होती है वो लेते हैं हम सवा दो इंच। अब हमें अपना सामना जो डाउन करना है वो करना है पौन इंच। सामना डाउन आप इससे भी कर सकते हैं, मगर सबसे बेहतर रहता है हमारा शेव स्केल से। इस तरीके से आप ले लेंगे तो बेल्ट इसका अच्छी तरीके से फिट होगा। अब बात करते हैं, यहाँ पर हमारी लग गई थाई के निशान, यानी कि साढ़े छब्बीस का हाफ सवा तेरह इंच, ठीक है। ये देखिए, अब इतना ही निशान लगाना है हमें नीचे इस तरीके से सवा तेरह।
यहाँ पर लगा देंगे। अब सवा तेरह का हम हाफ करेंगे, हो गया पौने सात इंच, ठीक है। बॉटम है इसका पंद्रह इंच, ये पंद्रह इंच बॉटम है। अब पंद्रह इंच का हम करेंगे फोर भाग, एक चौथाई जो होता है इस निशान से, वो लेंगे यहाँ पर हम पौने चार इंच, ठीक है। और यहाँ लेंगे पौने चार इंच, टोटल हो गया साढ़े सात इंच, ठीक है। बिल्कुल सेंटर में मोरी आई है। इस चीज़, अगर ये चीज़ आप निकालते हैं ना तरीके से, जैसे मैंने निकाली है, तो आपकी पैंट का शेप बहुत अच्छा बैठने वाला है। ये लेंगे हम शेप स्केल और इस तरीके से यहाँ पर हम निशान लगा देंगे। ये देखिए, हल्का सा क्रॉस, स्केल को पलटेंगे और यहाँ पर हम इस तरीके से निशान लगाएंगे, हल्का सा क्रॉस। उसके बाद में यहाँ देख सकते हैं हमारे निशान लग के हो चुके हैं कंप्लीट। अभी आपको मैं बैक पार्ट में बताऊंगा कि हमें इसकी लटक कैसी बढ़ानी चाहिए, क्योंकि साढ़े चवालीस इंच इसकी हिप है, ठीक है, और हमने लटक रखी है दस इंच। अब लटक इसकी थोड़ी सी टाइट रहेगी, तो कैसे बढ़ेगी मैं आपको अभी बताऊंगा, बैक पार्ट कटिंग करूंगा तो। अब इसकी हम कर लेते हैं कटिंग। यहाँ लगाएंगे एक कट जहाँ से हमारा बॉटम फोल्ड होगा, और एक कट यहाँ लगाएंगे और एक कट यहाँ लगाएंगे जैसे फलाई अटैच होगी, और एक कट लगाएंगे पॉकेट के फैलाव पे, और आधा इंच से थोड़ा कम कट लगाएंगे जहाँ से हमारी पॉकेट की लेंथ है, ठीक है। और ये वाली कन्नी हम कटिंग कर देंगे इस जगह से। अब दोस्तों हमें अपना बैक पार्ट कटिंग करना है, ठीक है। तो देखते रहिए वीडियो, लटक हमें किस तरीके से बढ़ानी है ये मैं आपको बताने वाला हूँ। तो यहाँ पर इस तरीके से हमें अपने कपड़े को इस प्रकार बिछाना होगा। अब हम अपने सामने को रखेंगे इस पे। इस तरीके से हमने अपने सामने को बिछा लिया है। बिछाने के बाद, ठीक है, यहाँ पर हम एक लगाएंगे निशान इस प्रकार, दूसरा निशान लगाएंगे यहाँ पर। वीडियो देखते रहें, अभी मैं आपको बताऊंगा लटक निकालने का, यानी कि लटक बढ़ाने का बहुत आसान सा तरीका। यहाँ पर हम रखेंगे सवा इंच। हमें अपने सामने से बैक पार्ट जो उठाना है वो उठाना है पौने दो इंच, और इस तरीके से स्केल से एक निशान लगा देना है, ठीक है। अब लेंगे हम कमर, कमर का फोर भाग लेंगे, ठीक है। अड़तीस इंच कमर है, थर्टी एट का हम फोर भाग करेंगे, होता है यहाँ पर साढ़े नौ इंच, ठीक है। अब हमें बैक जो पल्ले में यहाँ पर इस जगह जो प्लेट पड़ती है ये वाली, ठीक है, इसके लिए लेना होता है हमें एक इंच, तो हम यहाँ से बढ़ाएंगे एक इंच। अब हम जो सीट जुड़ाई करते हैं उसके लिए आप सवा दो इंच से ढाई इंच तक ले सकते हैं, मैंने लिया सवा दो इंच। अब इसकी जो हिप है वो है साढ़े चवालीस इंच, साढ़े चवालीस इंच का फोर भाग करेंगे, एक चौथाई जो होता है ग्यारह चौक चवालीस, साढ़े चवालीस, यानी कि इसका जो फोर भाग एक चौथाई होता है वो होता है ग्यारह इंच एक सूत। ये हो गया, आधा इंच की देंगे लूजिंग।
और यहाँ पर इस तरीके से निशान लगा देंगे। निशान लगाने के बाद अब बात आती है कि हमें लटक कैसी बढ़ानी चाहिए, यानी कि जो आराम से लटक आ जाए, क्योंकि इसकी हिप है साढ़े चवालीस इंच। अब जो हम फिटिंग की पैंट में लेते हैं सवा दो इंच, ठीक है, हर पैंट में हम सवा दो इंच इस जगह से लेते हैं अपने इस वाले सामने से। ये देखो जो सामना है हमारा, यह है सवा दो इंच हमें लेना होता है फिटिंग की पैंट में। मगर हम जिसकी हिप साढ़े चवालीस या पैंतालीस या छियालीस या जो भी हिप जिसकी होती है, तो हमें इस जगह से उसकी लटक बढ़ानी पड़ती है। यहाँ पर है सवा दो हमें लेना चाहिए, तो हम यहाँ पर लेंगे ढाई इंच, ठीक है। जब ढाई इंच लेंगे तो हमारे यहाँ पर लटक बढ़ जाएगी, ये बढ़ेगी आधा इंच, क्योंकि हमें दो सूत यहाँ मिलता है, दो सूत दूसरे बैक पार्ट में मिलता है, ठीक है। इस तरीके से आप अपनी लटक बढ़ा सकते हैं और यहाँ पर इस तरीके से गोलाई देंगे। गोलाई देने के बाद में इस सामने से इस वाली जगह से हमें इस तरीके से मिलाना है और यहाँ से हम Pant Cutting करेंगे, ठीक है। Pant Cutting करने के बाद, निशान लगाने के बाद अब हमें यहाँ पर ही लेना है शेप स्केल, इस तरीके से निशान लगाएंगे। ये देखिए, कभी भी अगर आपकी हिप पचास हो तो आप यहाँ पर ले लें, ढाई हमने लिया, आप ले लें यहाँ पर पौने तीन या तीन इंच, ठीक है। इस जगह लें, जितनी भी आपकी लट होगी लटक होगी आपको इस तरीके से बढ़ाना है। जैसे हमने यहाँ पर लिया पौने दो इंच, अब ये मैंने वो लिया है जो मैं क्या नाम है नॉर्मली पैंटों में लेता हूँ, मगर मुझे यहाँ पर पौने दो इंच से लेना है दो इंच, ठीक है। तो कितना हुआ, यहाँ पर मेरी बड़ी दो सूत, ये देखिए ये दो सूत मैंने यहाँ बढ़ाई और दो सूत मैंने इस जगह बढ़ाया, ठीक है। तो यहाँ पर मेरी लटक अच्छे खासी बढ़ चुकी है। अब यहाँ पर हमें एक्स्ट्रा मार्जिन लेना है इस तरीके से। तो आपको लटक दो जगह से बढ़ाना होती है, एक तो यहाँ बढ़ाएंगे, जैसे हमने नॉर्मली पैंट में जो लेते हैं वो लेते हैं सवा दो इंच की फिटिंग देते हैं, ठीक है, सवा दो इंच, तो हमने यहाँ लिया ढाई इंच। तो आप यहाँ पर इसी तरीके से बढ़ा सकते हैं हिप के अकॉर्डिंग। और ऐसे ही आप जैसे हम यहाँ लेते हैं पौने दो इंच, तो हमने यहाँ लिया दो इंच, इससे हमारी लटक बढ़ जाएगी। उम्मीद करता हूँ कि आपकी समझ में आ गया होगा। अब मैं इसकी कर लेता हूँ कटिंग। दोस्तों हमने यहाँ कटिंग कर ली है। एक कट छोटा सा यहाँ लगाएंगे और छोटा सा कट हमें एक यहाँ लगाना है। सारे काम कारीगर पे नहीं छोड़ना है, कुछ काम आपको करके देना चाहिए जो आप जल्दी कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ हमारे जो पैंट का शेप है कितना प्यारा है, आप खुद देखें इसका शेप कितना प्यारा है, ठीक है। जब इसका शेप प्यारा है तो सिलने के बाद और प्रेस करने के बाद हमारा पैंट का जो लुक है बिल्कुल बेहतरीन आने वाला है, इसकी फिटिंग भी एकदम बेहतरीन होने वाली है। तो दोस्तों अगर आपको इसी तरीके के पैटर्न ख़रीदना है तो हमने शुरू में नंबर दे रखा है, आप वहां से जाके और अपने पैटर्न को बुक कर सकते हैं। दोस्तों कैसी लगी आपको हमारी वीडियो प्लीज़ कमेंट्स करके बताएं। मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching this video.